हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। First of all I am really sorry, आज मैं लाइव स्ट्रीमिंग नहीं कर पा रहा हूं। इसके पीछे सबसे बड़ा रीज़न ये है कि कल ही car seller simulator twenty twenty three, जिसके डेवलपर्स है West eight studio, mobile version की बात कर रहा हूं, उन्होंने कम से कम छह से सात बहुत ही खतरनाक फाड़ू अपडेट्स निकाले हैं और एक update में ड्रैग रेसिंग भी है, जिससे ये गेम फोर टाइम ज़्यादा बहुत ही बढ़िया बन चुकी है। तो चलो अब हम शुरू करते हैं, लेकिन जितने भी लोग नए आए हैं वो फटाक से लाइक करके Subscribe करो। Now let's get started. Well तो गाइस, अभी आपको मेरे सामने एक update दिख ही गया होगा और वो है ये छोटा सा नन्ना सा प्यारा सा गराज। पर इसको खरीदने के लिए हमको सिर्फ पैसे ही नहीं बल्कि स्किल पॉइंट्स भी चाहिए और मेरे पास तो तीन हज़ार दो सौ के ऊपर स्किल पॉइंट्स हैं। बाकी की जो दो गराज है वो बहुत ही बड़े हैं, ये मैं आपको आगे दिखाऊंगा, ठीक है। और ये गराज खरीदने के कितने पैसे लगेंगे? नाइन्टी थाउजेंड डॉलर्स, बहुत महंगा नहीं हो गया। और यहाँ पे लोडिंग स्क्रीन भी इन्होंने ऐड कर दी गई है। तो ये जो गराज है I think हमारा खुद का पर्सनल है। यहाँ पे हम लोग सिर्फ और सिर्फ दो गाड़ियाँ ही, दो भी नहीं शायद एक ही गाड़ी रख सकते हैं। और फ्रिज, फ्रिज गराज में कब से आ गया? <laughs> और यहाँ बाहर से हम, यहाँ पे क्या स्काई दिख रहा है, फटाफट बाहर निकलते हैं। और अब मैं आपको वो चीज़ दिखाने वाला हूँ जिसका आपको बहुत बेसब्री से मुझे भी इंतज़ार था, और वो है ड्रैग रेसिंग। तो ड्रैग रेसिंग के लिए हमें एक कार इस ट्रेलर के ऊपर चढ़ानी होगी और मैंने सारी गाड़ियाँ अपनी बेच दी है। तो अभी हम लोग जा रहे हैं अपने अफ्तर ऑफिस में। और हाँ, ये भी नई चीज़ ऐड करी गई है, ऑफिस का दरवाज़ा दो बार प्रेस करने पे खुलेगा और हम लोग अपने सोफे पे अब नहीं सो सकते हैं यार। तो देखते क्या क्या नई चीज़ें डेकोरेशन में ऐड करी हैं। कुछ खास नहीं है, एज it is ही है। फर्नीचर देख, हाँ यहाँ पे कुछ नई नई चीज़ें इन्होंने इंक्लूड करी है, जैसे कि ये सोफ़ा हो गया, चेयर, कॉफ़ी टेबल हो गई, मैचिंग मैचिंग। हाँ ओके, सोफ़ा भी है यहाँ पे। हाँ तो वो अलग है, ये अलग है। ये सिंगल सोफ़ा दिखा है। ये नक्शा, मैप किस चीज़ का नक्शा है। और ये प्लांट्स, मैंने सारी की सारी चीज़ें खरीद ली। चलो एक एक करके देखते हैं। हाँ चेयर, कुर्सी तो बहुत बढ़िया दिखाई है, सोफ़ा भी बहुत बढ़िया, लाजवाब है। ये प्लांट्स तो सिर्फ डेकोरेशन के लिए खाली है। हाँ ये मैचिंग मैचिंग दिखाए हैं। और ये नक्शा किस चीज़ का है? हैं? ये क्या हुआ, अंधेरा हो गया। ओके तो इस मैप को हम लोग कल आके देखेंगे। अब हम लोग जा रहे हैं सोने के लिए, और सोने के लिए इन्होंने Container का भी नया ऑप्शन ऐड कर दिया है। तो देखते हैं हमारा ये Container दिखने में कैसा होगा। अरे टर्न लेके देखना, अच्छा ये है, अंधेरे में मुझे दिख नहीं रहा है। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है इस Container के अंदर कोई छुप के बैठ <laughs> नहीं होगा, नहीं होगा। पर अच्छा है, not bad, size भी ओके है। अंदर जाके देखते हैं और सो जाते हैं। यहाँ पे इनको end of the day report का भी ऐड करना चाहिए। चलो हम लोग कल जाएंगे कार ऑक्शन या कार मार्केट में। वेल, तो यहाँ सुबह हो चुकी है और सच कहूँ तो ये Container बाहर से भी और अंदर से भी मुझे बहुत ही अच्छा लगा है। लेकिन इनको एक चीज़ और ऐड करनी चाहिए कि हम अपने कंप्यूटर के द्वारा अपने इस Container को अच्छे से मॉडिफाई करके इसका कलर वलर चेंज कर सकते हैं। और ये गैस स्टेशन सिर्फ दिखावे के लिए, यहाँ पे कार वॉश होता है। तो अब कहाँ चलना है, ऑफिस चलते हैं। और ऑफिस में मुझे वो सस्पेंस ऑन रिवील करना है कि जो मैप हमने परचेज किया है, नक्शा, वो किस चीज़ का है। हाँ ये रहा। ये क्या है? ये तो कोई जी टी ए फाइव का <laughs> नहीं नहीं उसका मैप नहीं है। तो अभी कहाँ चलना है, ड्रैग रेसिंग के लिए मुझे एक बहुत ही अच्छी super expensive racing car purchase करनी है। तो कार मार्केट आ चुके हैं और देखते हैं यहाँ पे कोई नई कार ऐड करी है। लैम्बोर्गिनी है, मर्सिडीज है, सुप्रा है, सब वही गाड़ियाँ हैं। बगाटी चिरॉन है, वो रही। नाम लिया नहीं कि मेरे आंखों के सामने वो गाड़ी आ गई। मैडम ठीक ठीक रेट लगाना, बार्गेनिंग तो करनी पड़ेगी। और हाँ यहाँ पे देख सकते हो आप, नया यूजर इंटरफेस उन्होंने ऐड किया है। मैडम फर्स्ट टाइम में मान गई, चलो अच्छी बात है। डैमेज भी है, डर्ट भी है, तभी तो। तो एक काम करते हैं, अभी हम लोग ड्रैग रेसिंग के लिए बाद में जाएंगे, पहले हम लोग जाते हैं गराज में। और अभी आप लोग देख सकती हो गाड़ी में डैमेज होनी शुरू होगी, लेकिन ऐसे कैसे हो सकता है? एक ड्रिफ्ट मार के दिखा, हाँ ड्रिफ्ट मारने पे और डैमेज बढ़ रही है। ध्यान से बेटा, ध्यान से, डैमेज कम करनी है, बढ़ानी नहीं है। और यहाँ पे गराज में भी एक बहुत ही खतरनाक सा update आया है, तो अब मैं आपको वो दिखाता हूँ। तो अब मैं आपको तीसरा update दिखाने वाला हूं। पहला था गराज, दूसरा ड्रैग रेसिंग और ये है तीसरा update. हम सस्पेंशन की हाइट कम और बढ़ा सकते हैं, लेकिन मुझे लगता नहीं इसकी कोई अभी ज़रूरत है। व्हील को भी टर्न कर सकते हैं ताकि ये गाड़ी पानी में भी चल सके, जैसे वो चलती है Tarzan the wonder car. <laughs> Okay, not bad, not bad. लेकिन एक update अभी भी मिसिंग है, इनको नाइट्रो ऑक्साइड सिस्टम ऐड करने का, रेसिंग की, ड्रिफ्ट की, ये सब चीज़ें भी रखनी चाहिए थी। हो सकता है आने वाले अपडेट्स में वो भी ऐड करेंगे। गाड़ी का कलर लाइट ब्लू रखना, लाइट ब्लू, ओके, बहुत खर्चा हो गया। तो अब हम लोग फाइनली जा रहे हैं ड्रैग रेसिंग के लिए।
लेकिन आप लोगों को एक चीज़ और पता चल ही गई होगी कि अब हम लोग इस ट्रक के टेलर के ऊपर ड्रिफ्ट टेस्ट या स्पीड टेस्ट नहीं कर सकते हैं। अरे यार कैसे चढ़ाऊँ, बहुत ही मुश्किल है, थोड़ी स्पीड पकड़नी पड़ेगी, लेकिन गाड़ी डैमेज होगी। गाड़ी को पीछे लेके जा, फुल स्पीड में करना। ओके थ्री टू वन कर फटाफट। ए यार गाड़ी डैमेज हो गई, मुझे बाद में रिपेयर करवानी थी ड्रैग रेसिंग के बाद। और ये देखो <laughs> गाड़ी के अंदर भूत आ गया, अपने आप पहिया घूम रहा है। और कितना मिनिमम पांच हजार डॉलर और मैक्सिमम अस्सी हजार डॉलर। और वही एयरपोर्ट पे हम लोग करेंगे ड्रैग रेसिंग। लेकिन इन्होंने एक चीज़ नहीं रखी कि एक कॉम्पिटिटर अपनी गाड़ी के साथ खड़ा है, जैसे कंप्यूटर पीसी गेम में देखा ना हम लोगों ने वैसा। तो फर्स्ट टाइम कर रहा हूँ, थोड़ा नर्वस हुआ पड़ा हूँ। अरे गियर अप कर तो रहा हूँ, लेकिन मैं बे स्पीड पकड़ना यार, इज्जत का सवाल है, हार जाएंगे। कर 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 हार ही गए, हार गए। चलो कोई बात नहीं, मैंने आपको update दिखा दिया है। ड्रैग रेसिंग कैसे करनी है ये थोड़ा आप लोग मुझे गाइड करना। <laughs> मैं फर्स्ट टाइम खेला तो थोड़ा बहुत ऐसा होता है, समझने की कोशिश करना। और मेरे पूरे पाँच हज़ार डॉलर चले गए। चलो मुझे update तो काफ़ी अच्छा लगा है, लेकिन मुझे खुद को ड्रैग रेसिंग करने की बहुत प्रैक्टिस करनी होगी। तो वेल गाइस, आप लोगों के मन में एक सवाल आया होगा कि कोई ऐसा update भी है जहाँ पे हम अपना खुद का एम्प्लॉय, कर्मचारी, वर्कर हायर कर सकते हैं। जैसे वो car for sale P C game में भिखारी नहीं बैठा होता, I think वो भी ऐड करेंगे मेरे ख्याल से। ओ बाप रे, टेन लाख डॉलर के भी ऊपर है, क्या चूना लगा रहे। नहीं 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 नहीं, चीज़ तो बहुत बढ़िया है, बहुत ही कॉमोडियस, बहुत ही स्पेस है। और मेरे अंदाजे से यहाँ पे हम लोग ग्यारह टू ट्वेल्व गाड़ियाँ रख सकते हैं। तो अभी मैं आपको सुपर डीलक्स एकदम बढ़िया मेगा गराज खरीद के दिखाने वाला हूँ, जो कि बहुत ही पास में है। और दोस्तों आपको चौथे नंबर का update ऊपर स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि हम अपना खुद का showroom भी खरीद सकते हैं, लेकिन वो ऑफिस को रिप्लेस होगा। मैं अभी इस एपिसोड में आपको नहीं खरीद के दिखा सकता हूँ क्योंकि मेरा इतना बजट नहीं है, तीन करोड़ पचास हजार डॉलर। और मैंने अपने सारे के सारे पैसे इन तीनों के तीनों गराजेस को खरीदने में निकाल दिए। भाई गाड़ी इतनी डैमेज क्यों हो रही है? पर वो showroom भी मैं आपको आगे जरूर दिखाऊंगा। हाँ ये है वो सुपर डीलक्स मेगा गराज, कितना महंगा है बाप रे, मेरे सारे पैसे गए। और यहाँ पे मेरे ख्याल से हम लोग पचास से भी ज़्यादा गाड़ियां रख सकते हैं और यहाँ पे कोई फ्रिज नहीं है। <laughs> चलो अच्छी बात है। तो ठीक है, बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही सुंदर है। अभी हम यहाँ से बाहर निकलते हैं। बाहर कैसे निकलेंगे? एक काम कर, यहाँ से निकल के देख। नहीं निकल पा रहे हैं बे, मैं फंस गया हूँ, मुझे कोई बाहर निकालो प्लीज। कहाँ से निकलेंगे? ये ट्राई करके देख। हाँ, गले तक जान आ गई थी। तो अब मैं आपको लास्ट update दिखाने जा रहा हूं, तो तैयार हो जाओ आप लोग अभी। वेल, तो दोस्तों आप लोगों को लास्ट update अब पता चल ही गया होगा, क्योंकि मैं कार ऑक्शन में आया हूं और कार ऑक्शन में ही नई नई गाड़ियों को लाते हैं। तो यस, यहाँ पे बहुत सारी नई नई क्लासी ओपी लग्जरियस आलीशान गाड़ियों को ऐड किया है। और पहली गाड़ी तो नहीं है, दूसरी गाड़ी देखते हैं। सस्पेंस ऑन रिवील करो ना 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 ना, ब्लैक कलर की, दोनों गाड़ियाँ ब्लैक कलर की हैं। मुझे ये भी नहीं खरीदनी, मेरा बजट बहुत महंगा है और मुझे अभी कोई बहुत ही नई गाड़ी खरीदनी है। नहीं नहीं, तीसरी गाड़ी भी वो नहीं आई। तो दोस्तों आप आगे देख सकते हो यहाँ पे कम से कम तीन गाड़ियां ऐड करी गई है। और जो पहली है वो मर्सिडीज जीटी है, जो कि नॉर्मल मर्सिडीज कार से बहुत ही अलग है। दूसरी है एकदम खतरनाक पावरफुल मुस्टैंग जीटी और तीसरी है classic B M W M eight. और मैं सारी गाड़ियों को परचेज करने वाला हूँ। बगाटी चिरॉन आई है, खरीद ले खरीद ले, डैमेज भी नहीं है, डर्ट भी नहीं है, पेट्रोल भी पूरा भरा हुआ है। तो ठीक है, एक और बगाटी चिरॉन मैंने परचेज कर ली। ये लोग ऐसे क्यों हवा में बैठे हुए हैं? ये बग या ग्लिच क्यों फिक्स नहीं कर रहे हैं? <laughs> ओके then, तो इस वाले एपिसोड में दो दो बगाटी चिरॉन मैंने अपने नाम कर ली है। दोस्तों आप लोग चाहते हो कि मैं नेक्स्ट संडे को इसकी लाइव स्ट्रीमिंग करूं तो मुझे नीचे कमेंट करके बताओ। तब तक के लिए thank you so much, take care and bye.